Hello everyone, welcome to my channel. My name is Priya Dogra and I'm back again with another video. आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ microsoft की तरफ से उनकी प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन बिल्कुल free में आप कैसे ले सकते हैं उसके बारे में कुछ बात करेंगे। साथ ही मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड बताऊंगी कि आपने प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन एग्जाम कैसे स्केड्यूल करना है, पेमेंट की जब बारी आती है तो पेमेंट नल कैसे करेंगे हम, बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी पेमेंट, आपको एक भी पैसा पे नहीं करना और microsoft की तरफ से प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन आपको मिल सकती है। सो, मेरे साथ बने रहिए वीडियो के एंड तक। बाकी अगर वीडियो पसंद आई इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं सो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं मेन प्लेटफॉर्म की तरफ। हमारा आज की जो टॉपिक है that is Microsoft cyber security से रिलेटेड अगर आप सर्टिफिकेशन लेना चाहते हैं सो ये microsoft का प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन है जो है on security compliance and identity fundamentals. ये सर्टिफिकेशन की कॉस्ट अराउंड अबाउट अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे नाइन्टी नाइन डॉलर्स के आसपास आपको पे करनी होती है, तब जाके आप इसकी सर्टिफिकेशन बिल्कुल free में ले सकते हैं। बट आपको मैं यहाँ पे बता दूँ कि अगर आप इस पे पे करने लगते हैं कुछ जी एस टी वगैरह मिला के आपको कुछ फाइव थाउजेंड के आसपास पे करना पड़ता है। बट आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, यहाँ पे करके भी दिखाऊंगी कि किस तरह से आपने ये नाइन्टी नाइन यू एस डी की जो कॉस्ट है ये बिल्कुल free में करनी है। सो, सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं आपको यहाँ पे अपना एग्ज़ाम स्केड्यूल करके दिखाने वाली हूँ। मैंने किस तरह से पियर्सन के साथ इस एग्ज़ाम को बुक किया बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। सो सबसे पहले आपको क्या करना है, schedule with Pearson V U E पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप पहुंच जाएंगे इनके प्लेटफॉर्म। यहाँ पे डिस्काउंट कोड दिया गया है, मेरा ये डिस्काउंट कोड है, ये मैं आपको बताऊंगी कि डिस्काउंट कोड कैसे मिलेगा। सो, सबसे पहले आपको क्या करना है, इसे क्लेम करना होगा। डिस्काउंट कोड को क्लेम करने के बाद आपको पहले अपने अकाउंट को वेरीफाई करना होगा। नीचे आप देख सकते हैं आपके पास एक टैब दी गई है जिसके अंदर आपको अपनी ईमेल आईडी देनी है और अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी है। वेरिफिकेशन की एक ईमेल आएगी जिसके अंदर कोड दिया जाएगा, उस कोड के थ्रू आपका जो ईमेल आईडी है वो वेरीफाई हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे सो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आएगी स्केड्यूल की। आप नीचे देख सकते हैं बटन आपके पास दिया गया है स्केड्यूल का, इस पे आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके पास आने वाली है एग्ज़ाम से रिलेटेड ऑप्शंस। सबसे पहले आपको अपना एग्ज़ाम का सेंटर चूज़ करना होगा। सो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन दिए गए हैं, वेदर आप टेस्ट सेंटर चूज़ करना चाहते हैं या घर बैठे होम ऑफिस कुछ भी चूज़ करना चाहते हैं उसके थ्रू आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं, या आपके पास कोई प्राइवेट एक्सेस है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास ऑप्शन है कि आप घर बैठे भी इसका एग्ज़ाम दे सकते हैं। कुछ ही मिनटों में आप आराम से अपनी एग्ज़ाम जो है वो स्केड्यूल कर पाएंगे। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके पास टेस्ट की लैंग्वेज पूछी जा रही है। सो, आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हैं। इंग्लिश में मोस्ट ऑफ the लोग कंफर्टेबल होते हैं, सो इंग्लिश आप चूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट करते ही आपके पास कुछ पॉलिसीज़ पूछी जाने वाली है, उनको एग्री करना होगा। और नीचे ही आप देख सकते हैं आपके पास यहाँ पे टाइम जोन पूछी जा रही है। सो, अगर आप इंडियन हैं आपके लिए ये पर्टिकुलर टाइम जोन रहेगी, ये चूज़ करनी होगी आपको। नेक्स्ट स्टेप में आपसे आपकी डेट पूछी जा रही है कि कौन सी डेट को आप एग्ज़ाम स्केड्यूल करना चाहते हैं। एग्ज़ाम स्केड्यूल करने के बाद आपको यहाँ पे टाइमिंग बतानी होगी कि इस पर्टिकुलर डेट पे आप कौन सी टाइमिंग पे एग्ज़ाम देना चाहते हैं। सो, एक बार जैसे ही आप अपनी टाइमिंग यहाँ पे सेट कर देंगे उसके बाद आपके पास लास्ट ऑप्शन आएगा पेमेंट का। पेमेंट के अंदर आप देख सकते हैं total including your G S T and everything आपसे five thousand one hundred fifty की अमाउंट मांगी जा रही है, बट आपको ये अमाउंट नहीं पे करनी। अगर आपके पास डिस्काउंट कोड है तो आप नीचे देख सकते हैं बिल्कुल free में आप इस एग्ज़ाम को कर सकते हैं। आएगा यहाँ पे प्रोसीड टू चेकआउट और आपका एग्ज़ाम यहाँ पे स्केड्यूल हो जाएगा। सो ये मेथड रहता है अगर आप पियर्सन के साथ अपनी microsoft की कोई भी प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन एग्ज़ाम बुक करना चाहते हैं, इस आपको इस मेथड को आपको फॉलो करना होता है। बट बारी आती है हमारा जो मेन पॉइंट है यहाँ पे वो है कि हमारे हमारे पास डिस्काउंट कोड कैसे आएगा। सो डिस्काउंट कोड के लिए मैं आपको बता देती हूँ, Microsoft टाइम टू टाइम कुछ ऐसे ट्रेनिंग इवेंट्स लॉन्च करती रहती है जिसके थ्रू आपको ये डिस्काउंट कोड मिल सकता है। सो, उसी ट्रेनिंग इवेंट में से मैंने भी एक ट्रेनिंग इवेंट अटेंड किया था और उसमें मुझे ये डिस्काउंट कोड मिला है। सो, अगर आप भी microsoft की ये जो cyber security की सर्टिफिकेशन है एस सी नाइन हंड्रेड, ये अगर आप स्केड्यूल करना चाहते हैं सो इसके ट्रेनिंग इवेंट्स होने वाले हैं इसी मंथ, दो ट्रेनिंग इवेंट्स होंगे। सो ट्रेनिंग इवेंट्स की मैं आपको डिटेल देना चाहूँगी। फर्स्ट आपका इवेंट होने वाला है ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को चेन्नई कोलकाता में, यहाँ पे आप देख सकते हैं, बट आप इसको ऑनलाइन भी अटेंड कर सकते हैं। बिल्कुल वर्चुअल ट्रेनिंग रहती है ये, वर्चुअली मतलब घर बैठे आप आराम से इस ट्रेनिंग को अटेंड कर सकते हैं। इस ट्रेनिंग का ये फ़ायदा होता है कि आपको जो भी एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला है वो पहले आपको यहाँ पे सिखा दिया जाता है, मतलब स्किल्स भी आपको मिल गए, आप अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर भी कर गए और साथ में आपको डिस्काउंट कोड भी मिल गया। सो ऑल इन ऑल पूरा एक पैकेज आपको यहाँ पे ऑल इन ऑल पूरा बेनिफिट मिल जाता है। एग्ज़ाम से रिलेटेड आपको डिस्काउंट कोड भी मिल जाएगा, आपकी प्रिपरेशन भी हो जाएगी एग्ज़ाम की। स्टूडेंट्स के पास और प्रोफेशनल्स के पास बहुत अच्छा मौका होता है इस ट्रेनिंग इवेंट को अटेंड करने का। ट्रेनिंग इवेंट में आपको बहुत अच्छी चीज़ें सीखने को मिल सकती हैं, साथ ही साथ आप एग्ज़ाम का जो कूपन कोड है वो यहाँ पे ले सकते हैं। सो, आपके पास नीचे पार्ट वन पार्ट टू में ट्रेनिंग का पूरा स्केड्यूल बताया गया है किस तरह से चलने वाली है। बाकी अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, फर्स्ट इवेंट आपने देख लिया twenty eighth April twenty ninth April को होने वाला है। नेक्स्ट इवेंट का आपका होगा ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स्थ अप्रैल को। सो ये थोड़ा शफल हो गया है। फर्स्ट आपका इवेंट ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स्थ के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं और आप ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। दोनों ट्रेनिंग इवेंट्स में जिस भी डेट को आप बिल्कुल free हैं उसमें जाके आप एनरोल कर लीजिए। अब रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस अगर मैं बताऊँ यहाँ पे तो वो भी बहुत ईजी होता है। राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं आपके पास फॉर्म दिया गया है। First name, last name, email I D, phone number आप दे सकते हैं। जॉब रोल आपको बताना होगा। इन केस अगर आप प्रोफेशनल नहीं है, स्टूडेंट है, so you guys can write student here. Company name में आप अपने कॉलेज का नाम या इंस्टीट्यूशन का नाम मेंशन कर सकते हैं। कंट्री रीजन में आप इंडिया मेंशन कर दीजिए और कंपनी साइज़ में आप कुछ भी दे सकते हैं। It is not a big deal कि आपकी यहाँ पे वेरिफिकेशन होने वाली है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने वेरिफिकेशन करके रजिस्टर now पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर now पे क्लिक करते ही आपकी सीट यहाँ पे बुक हो जाएगी। जिस दिन आपका इवेंट होगा आपको एक अलग से मेल आ जाएगी, आपको रिमाइंडर दे दिया जाएगा कि आपका इवेंट अब शुरू होने वाला है। उसको आप थोड़ा सा भी ज्वाइन करते हैं तभी आपको यहाँ पे डिस्काउंट कोड मिल जाएगा। सो डिस्काउंट कोड को किस तरह से अप्लाई करना है एग्ज़ाम शेड्यूल करने के लिए वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। बाकी इन केस अगर आप चाहते हैं, वैसे तो मैं ये एग्ज़ाम देने ही वाली हूँ, अगर आप चाहते हैं कि मैं ये एग्ज़ाम पास करके आपकी भी हेल्प करूँ तो मुझे ज़रूर से बताइएगा। कमेंट सेक्शन हमेशा ओपन रहता है आपकी सजेशन के लिए। बाकी अगर आपको मेरी कोई और हेल्प की ज़रूरत हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या डायरेक्टली आप मुझसे मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में और मेरे टेलीग्राम चैनल पे। उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। सो, आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही हो। इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.